प्रणाम हमारे व्यूअर्स। तो ये देखिए हमारा सीजनल फार्म। तो चलिए मैं आपको जुगाड़ पे बनाया हुआ हट दिखाता हूँ। ये देखिए मैंने कोई रूफिंग नहीं की है, ये देखिए बस मैंने तिरपाल को यूज़ करा है। तो ये देख लीजिए और देखिए कितना अच्छा मशरूम निकला है। ऐसा नहीं है Seasonal farming में कितना अच्छा। ये मेरा फर्स्ट प्लस है, अभी जस्ट स्टार्ट हुआ है निकलना। और ये लॉन्ग मेथड से कंपोस्टिंग किया हुआ है। देखिए सभी बैगों में ऐसा नहीं है कि मतलब किसी में कम किसी में ज़्यादा, सभी में आना चालू हो गया है, किसी बैग्स में अभी नहीं आया है। तो ये देखिए कितना अच्छे से आ, हम देखिए बस ये देखिए हमारे यहाँ पे गाय बंधाती थी, गोबर का ये लगा हुआ है, ये देख सकते हैं। हमारे यहाँ गोईठा पथाता था यहाँ, तो हमने इसको क्या किया कि एक वाल खड़ा कर दिया इस साइड से। और ये देखिए ट्रिपलिन जो त्रिपाल बोलते हैं उसको मैंने यूज़ किया है इसको छाने के लिए। और मैं एक नया फॉर्म सेटअप कर रहा था तो सोचा कि इसमें सीजनल फॉर्म क्यों नहीं बना लिया जाए ताकि इसी खर्चे से हमारा फॉर्म खड़ा हो सके। तो ये देखिए मैंने सीजनल फॉर्म के तौर पे किया है। और ये देखिए सभी में मशरूम्स बहुत अच्छे निकले हैं, ऐसा नहीं है। ये देखिए साइज़ देख लीजिए आप लोग, देख लीजिए कितना अच्छा आया हुआ है। तो देखिए डेडिकेशन से वर्क करना होगा, डेडिकेशन से अपन जब वर्क करेंगे ना तो प्रॉब्लम्स नहीं आती है। ये देखिए कितना अच्छा पीनट्स आ रहा है, ये देख सकते हैं आप। और कोई भी पीनट्स ऐसा नहीं है कि पीला हो रहा है, आप लोग देख लीजिए। वो देखिए एक बैग्स में कितने आए हुए हैं। और हाँ, इसमें प्रॉपर ऑक्सीजन होना चाहिए और टेम्परेचर होना चाहिए। वो देखिए मेरा मीटर लगा हुआ है। तो ये मैंने सीजनल फॉर्म किया हुआ है। वहाँ से देखिए मैंने रोशनदान छोड़ा है, वहाँ से रोशनदान से जो रोशनी आ रही है वहाँ से हवा आता है और यहाँ से निकल जाता है। और ये देखिए कोई भी मैंने कवर नहीं करा है, मतलब तिरपाल डालना चाहिए। मैं ऊपर से भी आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए यही है हमारा बाहर से व्यू। इस पर मैंने काले रंग का प्लास्टिक डाल दिया है, कोई भी थर्मोस्टेट का नहीं यूज़ किया है, जस्ट वाल है और इसको इस तरह से मैंने कर दिखाया है। और ये लॉन्ग मेथड से ही मैंने कंपोस्टिंग करी हुई है। ये देखिए जस्ट खेत में है, ये हमारा फार्म हाउस है, उसी में है। देख लीजिए कुछ इसमें अपन ने विशेष नहीं करा है, ठीक। ये देखिए वो त्रिपाल है, त्रिपाल के ऊपर मैंने पोलोथीन डाल रखा है। जस्ट Seasonal farming में बहुत ज़्यादा ताम झाम नहीं रहता है। इतना अच्छा प्रोडक्ट आया हुआ है, ये देख सकते हैं। उसी मशरूम तुड़ाई है, ये देखिए पैकिंग हो रहा है। और यहाँ पे देखिए हाँ हम पैक किए जा रहे हैं। तो ये फ्रेश मशरूम है, और आप देख सकते हैं उसका प्रोडक्शन। तो इस भूल में आदमी नहीं रहे कि बहुत ताम झाम यूज़ करना है। अगर डेडिकेशन से आपने कंपोस्ट बना लिया अच्छा तो आप मतलब प्रोडक्ट ले सकते हैं। चलिए मैं अभी आपको ए, अपने एसी मशरूम वाले में भी दिखाता हूँ। मैंने एसी बंद कर दी। तो ये देख सकते हैं मेरा एसी वाला फॉर्म है और एसी वाले फॉर्म में भी मैं प्रोडक्शन ले रहा हूँ। और देखिए मेरा एसी चल नहीं रहा है और ये अराउंड मैं सेवेंथ फ्लश ले रहा हूँ इसमें। और कुछ दिन तक एसी से निकाला था। हाँ ठीक है। एसी के बाद मैं एसी बंद कर दिया और अभी ऑटोमेटिकली मेरा रूम ठंडा हो जा रहा है। और देखिए इसमें भी बहुत अच्छा अभी ये देख सकते हैं कितने अच्छे मशरूम्स है। आप देख सकते हैं हाँ थोड़ी साइज़ तो छोटी हो जाती है बट हाँ, निकलता है मशरूम। तो आप देख सकते हैं। तो मैंने सोचा कि चलो अब जब अपन डाल ही दिए हैं तो इसको अपन छोड़ ही देते हैं और देखते हैं कितने दिन तक निकाल सकता हूँ मैं इसको। तो ये देखिए सभी बैग्सों में आ भी रहा है कुछ में। हाँ क्वांटिटी भले ही कम हो गया है लेकिन मुझे इसमें कॉस्ट कुछ नहीं आ रहा है इसलिए मैंने इसको छोड़ दिया है। चलिए मैं ऊपर की तरफ आपको दिखाऊं। तो ये देखिए हाँ आपको दिखा सकता हूँ। देखिए अभी नया पीनट्स भी आ रहा है और इससे भी मैं प्रोडक्शन ले लेता हूँ। और इसमें मेरा कॉस्ट लागत कॉस्ट अभी कुछ है ही नहीं। एसी भी बंद है आप देख लीजिए सारी चीज़ें। और ये मैं डाला था सितंबर में और अक्टूबर में इसका प्रोडक्शन आना चालू हुआ था। और आज का डेट है आठ जनवरी और ये देखिए प्रोडक्शंस मैं ले रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं, देखिए मैं लाइव वीडियोस दिखा रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं आपको, हाँ लेकिन सॉरी हाँ पहले का वीडियोस मैं नहीं डाल पाया किसी कारणवश। तो आज मैं सोचा कि चलिए आप लोगों को वीडियोस दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये प्रोडक्शंस। तो देखिए कितना अच्छा प्रोडक्शंस हो रहा है। ये पुराना वाला फॉर्म है जो एसी फॉर्म है, एसी बंद है और टेम्परेचर ऑटोमेटिकली बाहर से मेंटेन हो जा रहा है। और देखिए अभी भी प्रोडक्शन ले रहा हूँ, जैसा कि मैंने बताया आपको कि इसमें मैं पाँच अक्टूबर से प्रोडक्शन लिया था और अभी तक ले रहा हूँ टिल डेट। तो thank you, जय हिंद, जय भारत।